बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समुंदर की तलाश करो, टूट जाते हैं हर शीशा यहाँ पत्थर की चोट से, जो पत्थर को तोड़ दे ऐसे शीशे की तलाश करो। नमस्कार, मैं हूँ दयानंद बर्नवाल और अपने चैनल dayanandenglish में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो अभी तक हम लोग टोटल 125 substitution based error कर चुके हैं और टोटल हम लोगों को करने हैं 180, यानी टोटल 60 है। तो अभी से दो वीडियो जाएँगी और अभी तक हम लोग 125 डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे 126 टू 150। और ये जो 25 क्वेश्चंस होने वाले हैं, मुझे लगता है कि अब तक की सीरीज में सबसे बेहतर, सबसे कठोर और सबसे इंटेलिजेंट जो क्वेश्चंस बोल सकते हैं कि कुछ सवालों में जान डाला गया है। ओबियसली ये जो सवाल आए होंगे उस, अ, शिफ्ट के क्वेश्चंस के जो मतलब उस शिफ्ट में जो नंबर हो गए, नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा उनको ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि ऑब्वियसली सवाल बहुत हार्ड है, सवाल सच में, अ, बहुत हार्ड है। तो चलिए एक एक करके इन सवालों को सॉर्ट आउट करते हैं और देखते हैं कि कितने बेहतर तरीके से हम इन चीज़ों को समझ सकते हैं। ठीक है, आ, देखिए लिखा हुआ है द ऑब्जेक्टिव ऑफ रोबोटिक्स। अच्छा, यहाँ से देखते ही लगता है कि ये सिंगुलर है, सिंगुलर है तो आर नहीं होगा यहाँ पे, है ना, यानी इज होगा तो ये दोनों खत्म, यही दोनों बचता है। आ, तो the objective of robot is to bully, आप किसी को डराइए धमकाइएगा नहीं, है ना, कुछ विकास ही कीजिएगा। चलिए यही आंसर सही होगा, फर्स्ट नंबर आपका सही होगा। The objective of robotics is to develop smart machines that can help people in a variety of ways. ठीक है, कि रोबोटिक्स क्या है, रोबोटिक्स का हम इतना हद तक विकास कर रहे हैं कि वो मशीन बना सके, यानी मशीन खुद मशीन बनाएगा जिससे समाज का भला हो। ठीक है, देखिए नेक्स्ट सवाल लिखा हुआ है कि while I was driving my car my brother. अब देखिए इसको जब आप बनाने जाओगे ना तो आ, कई लोग पढ़ा देते हैं कि यार वाइल के बाद हमेशा बिफोर रहता है तो कोमा दे के भी जो आएगा वो बिफोर होगा। क्यों होता है वाइल मतलब क्या होता है, के दौरान, के दौरान। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ अभी, मैं अभी क्या कर रहा हूँ, मैं अभी क्या कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ, आई मैं पढ़ा रहा हूँ, तो मैं क्या लर्निंग, है ना, रेड मतलब पढ़ाना होता है ना, या टीच, टीच मतलब पढ़ाना होता है। देखिए टीच मतलब पढ़ा होता है, मैं क्या कर रहा हूँ अभी, पढ़ा रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ। लेकिन पढ़ाने के ही दौरान, के दौरान मैं क्या कर रहा हूँ, पढ़ाने के ही दौरान मैं बोल भी रहा हूँ, स्पीकिंग कर रहा हूँ। आप समझे मेरी बातें, मैं पढ़ा रहा हूँ तो रहा हूँ, रही हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ तो I N G लगाते हैं। मैं पढ़ाने के दौरान ही बोल भी रहा हूँ, क्या बोलेंगे, के दौरान स्पीकिंग, मैं बोल भी रहा हूँ। मैं पढ़ाने के दौरान पेन से लिख भी तो रहा हूँ, तो राइटिंग।
राइटिंग, ठीक है। तो वाइल मतलब होता है के दौरान, वाइल मतलब क्या होता है के दौरान, कि while I was driving the car, कि जब मैं कार चला रहा था मेरा भाई फोन पे बात कर रहा था, समझो। तो ज़्यादा समय नहीं लेगा। यदि वाज के बाद यदि ऐसा केस आता है कि जब दो एक्शन कंटिन्यू चलता है ना तो वाइल का प्रयोग हो रहा है। वाइल के दौरान मतलब क्या हुआ कि एक काम चल रहा है और उसी के दौरान दूसरा काम भी चल रहा है, तो दोनों के लिए वर्ब का फॉर्म सेम होगा। तो ये ड्राइविंग है तो यहाँ भी ड्राइविंग या टॉकिंग का प्रयोग करेंगे। देखिए माय ब्रदर होगा तो हैड नहीं होगा, वाज टॉकिंग होगा। ये टॉकिंग कुछ नहीं, अरे भाई हेल्पिंग भर तो दीजिएगा, है ना। चलिए ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। लिखा हुआ है Robinson Crusoe puzzles when he discovered a footprint in the sand, ठीक है। तो रॉबिन्सन क्रूसो एक पूरा नाम ही है और वो क्या हो गया है, कंफ्यूज हो गया जब देखा कि भाई फुटप्रिंट है ऑन द सैंड, कि बालू में तो, अ, पैरों की छवि है जो एक्चुअली संभव नहीं होता है। जनरली आप कहीं से चलिए, अब बालू, बालू में चलिए, कभी फुटप्रिंट आपका मिलेगा क्या? नहीं चलेगा। बालू में कभी फुटप्रिंट नहीं मिलता। हाँ ऑब्वियसली आपकी गहराई मिलेगी लेकिन फुटप्रिंट नहीं मिलेगा, है ना। आप यहाँ अभी जमीन पे या दीवार में हाथ रख लीजिए, जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, देख सकते हैं, थोड़ा इधर लग गया होगा, हैंड, हैंड प्रिंट बोल सकते हैं इसको। उस तरह बालों में फुटप्रिंट नहीं मिलता है, ठीक है। तो पजल हो गया, वो दिमाग उसका हिल गया। पर देखिए पास्ट की घटना है, he discovered a footprint in the sand. जब ये पास्ट की है तो ये भी तो पास्ट में होगा भैया, डिस्कवर्ड पास्ट में किया तो कंफ्यूज भी पास्ट में हुआ होगा, प्रेजेंट में थोड़ी ना होगा, तो पजल्ड हो जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे रॉबिन्सन क्रूसो वाज पजल, वो कंफ्यूज हो गया जब वो डिस्कवर किया कि एक फुटप्रिंट उसको मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, वाह कोरिया शासन अभी हो रहा है ना। चलिए ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। You should take your car in for a service because it has starting to make weird noise. मेरा मानना है कि आप जितना चाहे वीडियो देख लो, आप जितना चाहे वीडियो देख लो, जितना मर्जी है वीडियो देख लो, आप इसका आंसर तो जनरली का हमेशा कंफ्यूज ही करोगे। आप हमेशा चाहे आप जितनी बार पढ़ लो, आप हमेशा ये सवाल, ये डेंजर कैटेगरी का सवाल है और सच में इसमें डेंजर है। क्यों है मैं बताता हूँ। देखिए यहाँ पे यदि आप ऑप्शन के वाइज जाओगे ना, अगर आप ऑप्शन के वाइज जाओगे तो आप देखो इट हैड के बाद हम लोग कभी भी फोर का प्रयोग नहीं करते, ये आपका गलत हो जाएगा। इट हैज के बाद कभी स्टार्ट या वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं होगा, फर्स्ट का थर्ड फॉर्म होना चाहिए, ये भी गलत हो जाएगा। नो सब्स्टिट्यूशन तो हम बोल भी नहीं सकते कि इट हैज के बाद स्टार्टिंग किधर से आ गया, हैज के बाद तो वी थ्री आता है या नाउन आता है। नो सब्स्टिट्यूशन यानी चौथा नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, चौथा नंबर सही होगा। लेकिन फिर भी सवाल उठता है कि आपने एक वर्ड पढ़ा होगा state of mind, state of mind, क्या कभी आपने स्टार्टिंग वर्ड सुना है क्या? Starting, starting, the match is starting, है ना, कि मैच शुरू हो रहा है।
हम लोग बोलते हैं the match is to start, match is starting नहीं बोलते, मैच इज स्टार्टिंग, मैच शुरू हो रहा है, ऐसा नहीं बोलते, ये गलत है। ये हम लोग पढ़े state of mind, state of mind, state of mind. जैसे लव, कभी लविंग प्रयोग होता है क्या? होता है, लेकिन अलग सेंस है। लाइकिंग कभी प्रयोग हुआ है? लाइकिंग पसंद कर रहा है, नहीं होता है। कुछ जो वर्ड माइंड के होते हैं ना, माइंड के एक्शन पर निर्भर होते हैं, तो वो चीज़ें उसके साथ आईएनजी नहीं लगता है। लेकिन यहाँ पे लगा हुआ है और यदि ऐसा केस आता है तो वो जेरंड कहलाता है, ठीक है, जेरंड, जेरंड की तरह उसका प्रयोग करते हैं। तो इट इज, यहाँ इट है तो इसका मतलब इट इज हो जाएगा। It is starting to make weird noises, it is starting to make, make, ये दोनों एक साथ पढ़ना पड़ेगा। स्टार्टिंग टू मेक मतलब कुछ क्रिएट करना है ना, कुछ साउंड क्रिएट करना, कुछ क्रिएट करना। स्टार्टिंग टू मेक मतलब क्या हो जाएगा, क्रिएट करना, कुछ उत्पन्न करना। तो because it is starting to make, कुछ क्रिएट कर रहा है, क्या कर रहा है, वियर्ड नॉइजेज, एक वियर्ड नॉइजेज को क्रिएट कर रहा है। तो यानी फोर्थ नंबर सही होगा, वन टू थ्री आपका गलत होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट सवाल देखिए, Rosie became an expert in the field of painting by, by आपका प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्टिव केस लगता है, ऑब्जेक्टिव केस यानी इसके बाद सिंपल कहें तो नाउन लगता है और नाउन का भी कौन सा ऑब्जेक्टिव फॉर्म, ठीक है। देखिए हर पेन, हम क्या बोलते हैं, हर पेन, पेन आपका नाउन है और नाउन की विशेषता बतलाने के लिए हर यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह प्रयोग हुआ है, मतलब ये ऑब्जेक्टिव केस तो नहीं है। हमको हर को बदलना पड़ेगा हर सेल्फ में, हर सेल्फ में, तब ये एक नाउन की तरह और ये ऑब्जेक्टिव केस की तरह काम करेगा, है ना। कि सी सब्जेक्टिव केस और सी का हर सेल्फ एक क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा आंसर होगा, देखिए पेंटिंग बाय हर सेल्फ, है ना, समझ गए। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, 131 लिखा हुआ है during an office tour to Mumbai I chance to meet an old friend. देखिए बहुत अच्छा सवाल है और इस सवाल को डिस्कस करने से पहले, चूंकि इसका आंसर नहीं है, मैं ये सवाल को डिस्कस करूंगा जो सीजीएल 2016 का पूछा हुआ सवाल है। मैं अपनी जो फर्स्ट वीडियो थी, मेरी जो फर्स्ट वीडियो थी, मैंने उसी में आपको बताया था कि phrasal verb जो होते हैं उनको न्यू नहीं पढ़ना है, phrasal verb को न्यू नहीं पढ़ना है, न्यू बिल्कुल नहीं पढ़ना है, जो पूछा गया है सिर्फ वही पढ़ना है, जो ऑलरेडी आस्क्ड है वही पढ़ना है, पुराना वाला ही याद कीजिए, नया phrasal verb मत पढ़िए, नहीं आएगा, ठीक है, नहीं आएगा। आएगा तो क्या आएगा, एक नया ऑप्शन ही आ जाएगा, मतलब तीन को ऑप्शन रहेगा, एक नया ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। और जब नए अगली बार सवाल बनेगा तो इसी से सवाल बन जाएगा, ये तीनों ऑप्शन धरल का धरल रह जाएगा। तो सवाल ऐसे बनते हैं कि प्रीवियसली जो सवाल है वो ऑप्शन है, वो ऑप्शन से ही सवाल बना दे, लेकिन नया सवाल नहीं बनेगा। तो लिटरली जब भी आप phrasal verb पढ़ने जाओ तो सिर्फ previous year पढ़ो और उसके सिवा नया मत पढ़ो, और जब भी पढ़ो तो एक तरीके और कायदे से पढ़ो ताकि वो चीज़ याद रहे।
कभी मुश्किल हो सकता है तो क्वेश्चन ही रट जाओ, सबसे अच्छा तरीका, दिमाग में रहना, अरे अच्छा है वो क्लॉक वाला एक सवाल आया था, है ना। देखिए लिखा हुआ है the clock has for want of winding. पहले के घड़ी होता था ना कि चाबी देना पड़ता था, ठीक है, तो इसमें कौन सा वर्ड प्रयोग, इसमें प्रयोग होगा रन डाउन, रन डाउन, ठीक है, रन डाउन मतलब काम करना बंद करना, बंद कर देना। तो clock has run down for want of winding, कि क्लोक जो है, जो घड़ी है वो बंद हो गया क्योंकि उसको अब चाबी नहीं मिल रहा है, बंद पड़ना, बंद पड़ना, ठीक है, या काम करना बंद करना, काम करना बंद, रन डाउन, ये ध्यान रखिए। चलिए ठीक है, बाकी ये सब फालतू वर्ड है। देखते लिखा हुआ है during an office tour to Mumbai I chance to meet an old friend. अगर आप इस सेंटेंस का एक सिंपल मीनिंग समझना चाहो ना तो ये आपको बोल रहा है कि, अ, मैं मुंबई गया था और मुंबई गया था तो अपने एक ओल्ड फ्रेंड से मिलने का मुझे मौका मिला, मतलब मैं फ्रेंड से क्या मिला, मैं फ्रेंड से क्या किया, मिला। देखिए यहाँ पे रन डाउन तो इसका अर्थ नहीं होगा कि रन डाउन का मतलब तो बंद पड़ना होता है, हम लोगों ने देखा। या रन इनटू इसका सही अर्थ होगा, रन इनटू मतलब मिलना पहुंचना इसका अर्थ होता है। रन इनटू मतलब क्या होता है, मिलना पहुंचना। रन इनटू मतलब क्या होता है, मिलना या पहुंचना, या इसका मतलब टकराना भी होता है कि आप कहीं अचानक गए, you ran into an friend, किसी से अचानक मिलना तो रन इनटू ए फ्रेंड, है ना, run into a friend. Run over मतलब समझे कुचलना होता है, क्योंकि गाड़ी उड़ी जब चलता है तो एक दूसरे के कुचल के चला गया, है ना, बहुत बार, है ना, ठीक। और एक run about मतलब होता है समय बिताना, और इसका स-, कहाँ आप लोग समय बिता रहे हो, where are you running about your, है ना, समय बिताना, where are you running about, no one knows, कि आप अपना समय किधर भी दे, you are running about your time with your friends, close relatives, that's a good work, या ठीक है। आप अपना जो समय है, run, you are running about your, uh, precious time with your friends, you are running about with your time friends, है ना। जब मैं फ्रेंड बोल रहा हूँ तो ज़्यादा दिमाग लग रहा होगा थोड़ा, मैं समझ रहा हूँ, ठीक है। तो run about मतलब होता है समय बिताना, run about मतलब समय बिना, run over कुचल कर जाना, रन इनटू मतलब किसी से अचानक मिलना या पहुंचना, रन डाउन मतलब काम करना बंद करना। या रन डाउन को run over मत पढ़ दीजिएगा, थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, है ना। पढ़ सकते हो, थोड़ा बहुत चीज़ें जल्दी याद हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट सवाल चलते, देखिए लिखा हुआ है everyone was shocked to see the old man upset and unkempt. Unkempt मतलब क्या होता है कि सभी शॉक थे कि एक ओल्ड मैन था, वो अपसेट था, और अनकेम्प्ट मतलब क्या था, अनटाइडी था, मतलब गंदा था थोड़ा। ये देखिए मैसी बोलिए, इसका मैस्टी मतलब होता है, अ, मट्टी जैसा, मिट्टी मतलब धूल का में मिट्टी पड़ा होता है ना, अ, मस्टी होना पूरा, या फिर अनटाइडी तो है ही। तो यही आपका एक सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और बाकी सब फालतू है, सब सिर्फ कंफ्यूज करने दे दिया है, आप ना भी पढ़े चलेगा। देखिए having a party is a bad idea, having a party is a bad idea, ये एक पार्टी का होना एक बैड आइडिया, अच्छा आइडिया नहीं है। पार्टी का होना अच्छा आइडिया नहीं है। अच्छा आजकल पार्टी ही मिलने का एक बेहतर साधन है। पहले क्या था, पहले के लोग बरगद के पेड़ के सामने या आसपास शाम के बेरा में जाके मिलते थे, बात करते थे। आजकल लोग काम में बिजी रहते हैं और पार्टी में मिलते हैं। किसी का बर्थडे पार्टी है, एनिवर्सरी पार्टी, यार क्या क्या नहीं, बैचलर पार्टी भी शुरू हो गया है, ठीक है। अब पता नहीं बैचलर पार्टी से भी पहले एक पार्टी होगा तो क्या पता पार्टी लोरी चलते रहे। Having a party is a bad idea, party होना बैड आइडिया। क्यों, क्यों पार्टी बैड आइडिया है, है ना? Because the neighbours are complain, जो आपके पड़ोसी वो कंप्लेन करते हैं। आप पार्टी कर रहे हो, आप डी-, डीजे बजा रहे हो, आप पार्टी करोगे, आप डीजे बजाओगे, इतना जोर जोर से बजाओगे कि नेबर वाले बोलेंगे हेलो, यानी ये लोग भी अपना हेलो हेलो बंद करो करके पार्टी करेंगे, आप डीजे बजा के पार्टी करोगे तो नेबर क्या करेंगे, कल कंप्लेन करेंगे। <clears throat> मैंने भी क्या बोला कि आप पार्टी करोगे, आपके नेबर क्या करेंगे, कंप्लेन करेंगे, करेंगे मतलब फ्यूचर का केस दिखा रहा है, यानी सेकंड नंबर आपका सही होगा, बाकी सब मत पढ़ो। हैज हैड बीन क्या होगा, कंप्लेन करता थोड़ी ना रहेगा, है ना। तो will the, uh, having a party is a bad idea because the neighbour will complain. ये बैड आइडिया क्यों? क्योंकि जो आपके नेबर पड़ोसी वो क्या करेंगे, कंप्लेन करेंगे। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। लिखा हुआ है rising prices are causing great concern on Indian economist at the present moment. ठीक है, देखिए प्राइसेस आपका प्लूरल है तो यहाँ इज एम आर का कुछ भी केस नहीं है, और कंसर्न ऑन होगा कि कंसर्न टू होगा, प्रीपोजिशनल बेस्ड एरर है। लेकिन इसमें और भी एक दिक्कत है, वो दिक्कत है आर्टिकल का। ठीक है, वो दिक्कत क्या है, आर्टिकल का। देखिए पहले ही लिखा हुआ है राइजिंग प्राइसेस, कि दाम बढ़ रहे हैं, जो प्राइस है वो बढ़ रहे हैं, और ये एक कंसर्न है किसके लिए, एक कंसर्न है किसके लिए, तो economist के लिए, economist के लिए। जब आप ये लगा या ग्रेट कंसर्न, जब मैं बोलूँ कन, या ग्रेट कंसर्न, आप बातों को ध्यान से सुनना तभी आप समझ पाओगे। या ग्रेट कंसर्न, जब मैं या ग्रेट कंसर्न बोलूँ तो या मतलब जानते हुए आप पढ़े हुए कोई का अर्थ होता है। अगर मैं यहाँ दा लगा दूँ दा ग्रेट कंसर्न, तो किसी स्पेसिफिक कंसर्न के बारे में बोला जा रहा है, है ना। और दा हटा दीजिए, यहाँ दा की जरूरत नहीं है, दा नहीं लगेगा क्योंकि ये ऑलरेडी ग्रेट कंसर्न बता रहा है, मतलब कोई खास कंसर्न के बारे में मेंशन कर रहा है, है ना। द कंसर्न बोले या ग्रेट कंसर्न बोले, ये कोई स्पेसिफिक कंसर्न के बारे में बोल रहा है। जब स्पेसिफिक है तो कोई का तो कोई अर्थ नहीं आता। अगर हम ये लगा देते हैं तो ये गलत हो जाएगा, फिर राइजिंग प्राइसेस नहीं होना चाहिए, तभी, तभी ये हो सकता है, ठीक है। तो राइजिंग प्राइसेस लिख कर ये डेफिनेट कर दिया कि किस चीज़ को लेके कंसर्न है, तो राइजिंग प्राइसेस को लेके कंसर्न है। एक डेफिनेट कर दिया कि राइजिंग प्राइसेस को लेके कंसर्न है, तो कोई कंसर्न या ये लगाने का यहाँ गलती नहीं करेंगे, ये गलत हो जाएगा ना। यानी फोर नंबर आपका गलत है, फर्स्ट नंबर गलत है, दूसरी या तो टू सही होगा या फिर थ्री सही होगा, नहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन है दिक्कत, ठीक है। तो कंसर्न ऑन नहीं, हमारे ऊपर कंसर्न नहीं होता, हम जैसे लोगों को कंसर्न होता है।
आप समझने की कोशिश करना कि जो economist है, जो economist है, है ना, उसको कंसर्न है, उस पर कंसर्न नहीं है। समझने की कोशिश कीजिए कि economist को कंसर्न है, चिंता है, economist को चिंता है बढ़ती प्राइसों का, economist पर चिंता है, ऐसा चिंता चीता चीता नहीं करना, ठीक है। तो इकोनो कंसर्न टू इंडियन इकोनॉमी, तो आपके सामने सिर्फ सेकंड बनता है, थर्ड नहीं बनेगा, ठीक है। आशा करते हैं हम आपको समझा पाए होंगे, नहीं समझ में आता है तो एक बार दोबारा वीडियो देखें, ऑब्वियसली आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। लिखा हुआ है the advocate who appear to the accused, appeared for the accused होगा, है ना, ठीक है। आप जो वकील आया वो किसी के लिए आया होगा, appeared for the accused, accused के लिए अपीयर्ड हुआ, है ना। To the accused, appear to the accused मतलब हो जाएगा कि accused के सामने अपीयर्ड हुआ। accused के सामने अपीयर क्या होकर क्या करेगा, गुल्ली डंडा खेलेगा? नहीं ना भाई, accused के बदले जगह accused के लिए वहां पे खड़ा होगा ताकि कोर्ट के सामने बोल सके जज साहब मेरे मुवक्किल निर्दोष है, ठीक है। बाकी कांड क्या किया है वो तो बाद में की बात है। देखिए लिखा हुआ है he has got his notorious reputation. Notorious मतलब होता है अ, नुकसानदायक बोल सकते हो, मतलब खूंखार जिसको बोलते हैं, खूंखार रेपुटेशन या खतरनाक, नकारात्मक भी बोल सकते हो, खतरनाक। Of teasing and making fun of people, ठीक है, कि उसका रेपुटेशन बहुत खतरनाक है क्योंकि वो लोगों को टीज करता है, परेशान करता है, उनकी मजाक उड़ाता है। तो लोगों का मजाक उड़ाता है, लोगों का आप मजाक कब उड़ाते हैं मालूम? ऐसा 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 वाला हरकत कभी किए हो कि बगल वाले को लात मारो और वो आपका पैर पकड़ के अच्छा अब मार मार, बगल वाला लात मार रहा है उसका पकड़ के मार, <laughs> बगल वाले का मजाक बना देते हैं पैर उठाकर, बचपन में किए होंगे, है ना, ठीक है। या फिर जब कोई आपको मारने पीटने आ रहा होगा, आप क्या इसका पैर पकड़ के सोच रहे हैं पैर पकड़ के खींच देंगे गिर जाएगा तो नहीं मार पाएगा, बचपन में किया होगा आप लोगों ने। तो पुल समवन्स लेग मतलब यही होता है कि बगल वाले का मजाक बना देना, कोई आपको मारने आपका पैर पकड़ के अब मार के दिखा, आप मजाक ही तो बना रहे हो, थोड़ी ना उसका घुसा मुसी करने जा रहे हो। तो पुल समवन्स लेग मतलब होता है उसका मजाक बनाना, ठीक है। तो आपके लिए यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो पुल समवन्स लेग यही सही होगा। लेकिन और भी यहाँ पे तीन idioms लिखे हुए हैं, एक दो तीन इडियम। अब इन तीनों का भी मतलब समझेंगे। जैसे समझिए लिखा हुआ है कटिंग कॉर्नर, मैं पिक्चर दिखाता हूँ आप समझ जाएंगे। Cut corner, cut corner मतलब क्या होता है कि, अ, काम, अ, अ, समय बचाना, पैसा बचाना, संसाधन बचाना, cut corner इसका सिंपल मतलब होता है। Cut corner मतलब समय, इसका जो अर्थ निकलता है समय बचाना, पैसा बचाना, है ना, काम बचाना, काम बचाना। जैसे मान लीजिए, अ, आप, आप पैसा, आ, आपको मान लीजिए पैसा बचाना होता है, मान लीजिए आप, आपको कॉलेज जाना है दो किलोमीटर दूर है, आपके पास क्या-क्या तरीका हो सकता है? आपके पास बहुत सारा पैसा है तो आप, अ, रैपिडो वगैरह कर लो, उससे कम पैसा है तो आप, अ, टेम्पू कर लो, आप पैसा बचा रहे हो ना। आपको स-, समय बचाना है तो आप रैपिडो करके निकल जाओ, थोड़ा समय है पैसा बचाना तो टेम्पू कर ले, और पैसा बचाना तो साइकिल कर लीजिए, और मान लीजिए बहुत पैसा बचाना है, कुछ भी नहीं खर्च करना है, तो अपने पाँव पे निकल चलिए, पैदल ही निकल चलिए। उसी को बोलते हैं कट कॉर्नर। कट कॉर्नर कहाँ से आया है आप समझिए। जैसे मान लीजिए पूरा एक रोड है, ये रोड है, आपको रोड से ना जाके बीच में जो रास्ता होता है ना उससे चल जाते हैं। कभी देखे होंगे नेशनल हाईवे में, नेशनल हाईवे में बीच में इस तरह बना होता है, इस तरह बना होता है, इधर से भी गाड़ी जा रहा है, इधर से गाड़ी आ रहा है, है ना। आपको पता है इधर जाना है तो क्या कीजिएगा कि जब रोडवा जब तक खत्म नहीं होगा तब तक मुड़बे नहीं कीजिएगा, है ना। क्या ऐसा होगा क्या? मान लीजिए आप नेशनल हाईवे में हो, एक इधर से जा रहा है, एक इधर से गाड़ी आ रहा है, आपको इधर से इधर जाना तो क्या कीजिएगा, पूरा 200 किलोमीटर का मान लीजिए रोड होगा तो 200 किलोमीटर जाके मुड़िएगा नहीं ना। कहीं लोग क्या करता है ना कि यहीं तोड़ देता है, है ना, कट कॉर्नर। यहाँ क्या कर देता है, कट कॉर्नर कर देता है, रोडवे बीच में तोड़ देता है और यहाँ से गड़िया जबरदस्ती कर करके घुसा घुसा के इधर ले आता है, कट कॉर्नर। क्या किया, समय बचाया, दूरी बचाया। तो जब कुछ बचाने वाला सेंस होता है कि समय, पैसा या काम बचा, तो उसको बोलते हैं कट कॉर्नर। आप जनरली हम लोग अपने निजी जिंदगी में भी कट कॉर्नर बहुत सारी चीज़ों को आप प्रैक्टिकली अपने दोस्त को, अपने रिलेटिव को बोल सकते हो कि यार you are cutting corners. Cutting corner मतलब समय बचा रहे हो, पैसा बचा रहे हो, काम बचा रहे हो लिटरली। देखिए यदि वो चाहता रोड तो ऐसे है लेकिन बीच वाला रास्ता से निकल गए, है ना, कटिंग corners. कभी आप शहर में भी अपने आसपास होंगे तो जो रूट होगा जाने का, आप बीच में गली गली घुस घुस के जल्दी निकल रहे होंगे। तो यार what are you doing, you are doing just cutting corners. Okay, आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। चलिए ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिए, एक थर्ड आपके सामने यहाँ इडियम से falling prey. Falling prey actual idioms जो आया वो आया fall prey. Fall prey, prey मतलब क्या होता है, शिकार। शिकार किसको बोलते हैं? मान लीजिए पहले जमाने में लोग हंट करते थे, हंट मतलब शिकार करते थे। क्या करते थे कि पहले शेर जो भी जानवर मिलता था उसको मार डालते थे, पकड़ते थे और मार डालते थे। जानवरों को क्या करते थे, पकड़ते थे और मार डालते थे, चोटिल करते थे, उसको चोट देते थे, ठीक है। लेकिन जब वो आदमी खुद शिकार बन जाए, तब मान लीजिए कोई शिकारी गया शिकार करने और खुद शिकार कर, उधर से शेर आके उसी का शिकार कर दिया, तो उस आदमी के लिए क्या बोलेंगे, fall prey, है ना। मतलब वो गया था शिकार करने, तो शिकार यदि वो करता तो बोलते शिकार किया, प्रे किया। लेकिन मान लीजिए उसी आदमी का शिकार हो गया, तो उस आदमी के बारे में यू जस्ट फॉल, गिर गया शिकार में, वो शिकार में चला गया, मतलब वो आदमी का ही शिकार हो गया। You are, you have fall in prey, fall prey मतलब खुद शिकार, मतलब खुद पे इफेक्ट पड़ना, खुद चोटिल होना, खुद दुखांत होना, fall prey मतलब खुद पे तकलीफ आ जाना।
देखिए यहाँ पर एक explanation लिखा हुआ है, prey refers to an animal that is hunted or killed. अभी मैंने बताया for food. When used metaphorically, falling prey suggest that someone has been caught or trapped in a similar way. यानी आप जिस तरह से शेर वगैरह को मार के प्रे करते हो, आप कभी शेर आपका ही शिकार कर दे तो आप खुद उस सिचुएशन में जाके फंस जाते हो, उसको बोलते हैं fall prey, यानी खुद चोटिल होना। इसका जो मीनिंग यही होगा। चलिए एक, एक और था आपके सामने, अ, लिखा हुआ है pulling oneself together, pulling oneself together. आप इसका मतलब समझिए कि पुलिंग वन सेल्फ टुगेदर ये आया कहाँ से, तब आप इस चीज़ को बेहतर समझ पाइएगा कि पुलिंग वन सेल्फ टुगेदर आया कहाँ से। देखिए बहुत सारे लोग होते हैं ना, वो डिप्रेस होते हैं। बहुत सारे लोग क्या होते हैं, डिप्रेस होते हैं कि क्या करें क्या ना करें, डिप्रेस होते हैं। दिमाग बहुत जगह चलता रहता है कि पैसा भी नहीं है, पढ़ाई भी करना है, आप कभी पता नहीं पढ़ने के लिए तो ज़मीन बिक गया, मतलब दिमाग में बहुत सारी चीज़ें, नकारात्मक चीज़ें चलती है कि ये भी करना है, एडमिशन भी कराना है, खाना भी बनाना है, इसको पैसा देना है, दूध भी लाना है। तो भावनाओं में क्या होता है, बिखराव होता है। आपकी मेंटालिटी क्या होती है, बहुत बिखरी हुई होती है। Pull oneself together. अब ऐसी परिस्थितियाँ में, अ, अ, बगल वाले लोग आपको सलाह भी देंगे तो क्या देंगे कि अपने आप को मजबूत बनाए रखो, स्थितियों से मत घबराओ, पुल योर सेल्फ टुगेदर, कि अपने आप को मजबूत बनाओ। अपने आप को मजबूत मतलब क्या हुआ कि जो भी नकारात्मक चीज़ें आपके दिमाग में चल रही, आप सबको समेट कर सहजता भाव से आगे बढ़ो। दिमाग सब में मत खपाओ कि ये भी करना है वो भी करना है, ऐसा मत करो। सब चीज़ों को समेट कर अपने पास रखो और एकता मत माइंड से, शांति माइंड से आगे बढ़ो, शांति माइंड से। तो पुल योर सेल्फ टुगेदर मतलब जो मन में बिखराव हुआ है ना, उसको समेट कर एक जगह ले यानी अपने आप को स्थिर करो, अपने आप को काल्म करो, शांत करो। हमारी योगा में भी यही है कि दिमाग को भटकाव को रोकने के लिए बोला जाता है योगासन की, कि अपने मस्तिष्क को स्थिर कीजिए, जो बिखराव मन में है उसको रोकिए, पुल योर सेल्फ टुगेदर। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है regain control of one's emotion, thoughts और बिहेवियर, की जो बिखरा हुआ है उसको, अ, रिगेन करते हैं, एक साथ एकजुट करते हैं। When your mind goes loose or tattered in different direction, lose integrity to think, emote, emote or even feel coherently, and when it later recovers by time, और समय के साथ वो चीज़ें जो बिखरा हुआ है बंद हो जाती है, rest with conscious intact, then you have just pull yourself together to normalcy. ये आपने अपने आप को नॉर्मल बना लिया है। तो जो भी मैं idioms अभी चार ठो idioms आपको बताए हैं, चारों ओरिजिन बेस बताए हैं, कुछ भी रटने के लिए मैंने नहीं कहा। idioms जो उसको जिस तरह वो इडियम बने, मैंने आपको उसी तरह सोचना सिखाया है। हो सकता है थोड़ा सोचने में थोड़े अंतर हो, लेकिन आप idioms को मत रटे, उसका जो ओरिजिन है कि वो इडियम बना कैसे है, कहीं से तो आया होगा, किसी ने लिखा नहीं होगा, किसी ने अपने भाव अपने एक्सपीरियंसेस के द्वारा उस इडियम का गठन किया होगा, वो उसी तरह आता है ना।
जैसे बोले यार ज़्यादा गांधी जी मत बन, बोलते हैं ज़्यादा गांधी मत बन, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो गांधी है, बस ये भावना है कि उसका लक्षण गांधी जैसा दिखता है। तो इडियम भी वही है, वो लक्षण को ना सॉर्ट आउट किया हुआ है, लक्षण को। चलो लिखिए, लिखिए, लिखा हुआ है दिस ट्रेलर। अच्छा इसका आंसर तो मैंने मार दिया ना, हाँ मार दिया है। देखिए लिखा हुआ है this trailer gives a sneak peek of magnum opus that has been created by the southern film industry. Trailer है और एक फिल्म है, आप समझते हैं फिल्म इतना होता है तो उसका ट्रेलर इतने होता है, यानी एक बड़ा सा काम का, बड़ा सा काम का एक छोटा रूप आपके सामने रखा जाता है, ये एक स्नीक पीक रखा जाता है। देखिए पीक मतलब होता है ग्लांस, दृश्य या देखना। स्नीक मतलब होता है छोटा या छुप कर देखना, छुप कर या सेक्रेट, इसका मतलब होता है सेक्रेट। तो यह स्नीक पीक यदि हम बोले तो मतलब क्या होता है कि कोई सेक्रेट चीज को देखना, मतलब जो चीज आई नहीं है ऑफिशियली उस चीज को चुपचाप देखना। जैसे, अ, ऐसा होता है कि पहले जमाना में होता था मूवी लीक हो जाता था, अभी क्वेश्चन लीक हो जाता है, है ना। अभी स्नीक पीक हो रहा है, क्या क्वेश्चन लीक हो जाता है, लोग क्वेश्चन पहले देख लेता है, सारा क्वेश्चन नहीं आता, लिख लिख के आता है, छोटा छोटा आता है। तो स्नीक पीक वही होता है, पीक मतलब देखना, स्नीक मतलब छुप कर, सेक्रेटली, अनऑफिशियली देखना, ठीक है। ऑफ मैग्नम ओपस, मैग्नम मतलब होता है बड़ा, मैग्नम मतलब क्या होता है बड़ा, ओपस मतलब काम, ठीक है, काम या चीज, यानी किसी बड़ी चीज को, किसी बड़े काम का एक को या स्नीक पीक करना, उसके छोटे हिस्से को चुप चुप कर देखना, उसको बोलते हैं या sneak peek of the Magnus magnum opus. आप इसको, मैं इसको ऐसे समझाता हूँ कि मैं आपको इसका प्रयोग ऑफिस में ज़्यादा होता है, तो जनरली ऐसा होता है कि ऑफिस में कोई लेटर होता है वो पहले बनता है कि चलो दस आदमी का प्रमोशन देना है। मान लीजिए ऑफिस में एक लेटर बना कि दस आदमी का प्रमोशन देना है। अब जो टाइपराइटर है वो क्या करेगा, दसों का दसों नाम उठा के ग्रुप में डाल देगा। अब उसमें है ना, तो लोगों को पहले पता चल जाएगा कि अरे ये दसों लाइन का प्रमोशन हो रहा है। ऑफिशियल लेटर तो बाद में आएगा, लेटर बन गया, साइन होगा, डिस्पैच होगा, तब जाके सबको जहाँ जहाँ जो पोस्टिंग है वहाँ जाएगा, तब ना सबको पता चलेगा। यहाँ वो पहले क्या किया, टाइप किया और यही फोटो ये डाल दिया ग्रुप में कि बेटा देखो तेरा प्रमोशन हो गया। तो वो क्या है, sneak peek of the magnum opus, कि जो बड़ा काम था उसका एक छोटा सा हिस्सा दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे जो पीक है ना ये गलत है, पीक मतलब ऊंचा होता है, इस पीक मतलब होता है देखना। तो यानी जहाँ भी ये सही आंसर जैसे आपके सामने फर्स्ट नंबर ही सही होगा, है ना। द ट्रेलर गिव्स, देखिए ट्रेलर सिंगुलर है तो सिंगुलर है तो गिव तो होगा नहीं, ये नहीं होगा, पिक ये नहीं होगा, नो सब्स्टिट्यूशन तो होगा नहीं। चलिए ठीक है, नेक्स्ट सवाल लिखा हुआ है don't sit on this bench as it is just painted. देखिए इट इज जस्ट पेंटेड, कोई इशू नहीं है, यहाँ भी प्रेजेंट है, यहाँ भी प्रेजेंट है, नो सब्स्टिट्यूशन होगा। तो नो सब्स्टिट्यूशन तो ऑप्शन नहीं, मतलब हमको बदलाव करना है।
प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट में ही बदलाव करना नहीं, हेड तो होगा नहीं, वाज भी नहीं होगा, हेड नहीं होगा, नहीं फोर नंबर सही है। तो ज़्यादा नहीं सोचना है, इसमें आगे बढ़ना। वाह, इसमें कोरिया नहीं बना ने। देखते the monitor of the class don't know the answer, कि जो मॉनिटर है क्लास का वो आंसर नहीं जानता है। आप भी जानते हो मॉनिटर सिर्फ नाम का होता है, हम लोग का मॉनिटर कौन, कोई भी बन जाता था <laughs> है ना, वो दिन का बनता था। और क्या काम करता है मॉनिटर कोई नहीं जानता। कभी ऐसा मॉनिटर मेरे को भिड़ा नहीं। आप लोग का मॉनिटर क्या क्या काम करता है आप कमेंट में बता सकते हैं, हम रिप्लाई करेंगे यदि पढ़े तो। देखिए the monitor of the class don't know the answer, तो the monitor of the class, देखिए सिंगुलर है तो सिंगुलर है तो यहाँ तक डोंट नहीं होकर डजेंट होना चाहिए कुछ, है ना, मतलब डीड खत्म, डोंट खत्म, बस यही दोनों में से डजेंट। अब डज आया तो वर्ब टू कैसे हो जाएगा, नहीं होगा, थ्री नंबर होगा आंसर। बस इस तरह ट्रैक करना है, थोड़ा सोचना है कैसे बनेगा। देखिए next one, Nalini was not satisfied with her birthday dress but she wore it anyway. ठीक है, देखिए वाज के बाद ना तीन चीज होता है, मैंने बताया था बी फोर होता है, बी बी थ्री होता है, बी फोर होता है और नाउन भी होता है। वाज के बाद वी थ्री कब आता है, जब पैसिव होता है, और बाकी नॉर्मल केसेस में बी फोर आता है। आई वाज डांसिंग है ना, शी वाज डांस्ड, नहीं शी वाज डांस, या लेटर वाज रिटन, यही लिखते हैं, या लेटर वाज रिटन, रिटन एक लेटर लिखा गया, Sita was dancing, was dancing, है ना, she was a writer, she was a writer. आपको मैंने तीनों लिखा दिया, समझ गए होंगे, ये नाउन है, ये भी थ्री है, ये बी फोर है, ठीक है। तो वाज के बाद तो यही केस बन सकता है, लेकिन यहाँ पे सेटिस्फाई मेरा वर्ब है, या तो ये भी थ्री में होगा, बी फोर होगा, बी वन में तो नहीं होगा, मतलब नो सब्स्टिट्यूशन तो गलत है मेरा। वाज के बाद भी थ्री दिख रहा है, वाज के बाद भी थ्री दिख रहा है, वाज के बाद भी थ्री दिख रहा है, भाई गजब, है ना। अब सेटिस्फाई नहीं है विथ, विथ क्या अपने बर्थडे ड्रेस से, तो विथ प्रीपोजिशन नहीं बदलेंगे, है ना, विथ प्रीपोजिशन नहीं बने कि वो अपने बर्थडे ड्रेस से सेटिस्फाई नहीं है, है ना, बर्थडे ड्रेस से, से के लिए विथ, यानी विथ नहीं बदलेगा, नहीं आपका थर्ड नंबर ही सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब गलत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। लिखा हुआ है experiences lead you towards the most fascinating stage of your living. Experiences मतलब होता है अनुभव, और अनुभव आपको आगे बढ़ाते हैं जो थोड़ा फैसिनेटिंग होता है, तो इंटरेस्ट देने वाला था। Stage of your life, stage of your life मतलब क्या होता है, ग्लोरी ऑफ द डे, अरे भाई ये नहीं, सेट ऑफ योर रूटीन बोले नहीं, ये भी नहीं, पार्ट ऑफ योर लाइफ। ये जो एक्सपीरियंसेज होते हैं ना वो आपकी ज़िंदगी के हिस्सा होते हैं, पार्ट होते हैं। मान लीजिए एक दोस्त को दस हज़ार दिए, वो नहीं दिया, है ना, चलिए भूल जाइए इस केस को। दूसरा दोस्त आया, वो भी मांगा पाँच हज़ार, आप दे दिए, वो नहीं दिया। आपके सामने एक एक्सपीरियंस आ जाएगा कि लोग पैसवा मांग के ले तो जाता है लेकिन पहुंचाता नहीं है।
<laughs> लोग पैसा लेके चला जाता है लेकिन पहुंचाता नहीं है। जब तीसरा दोस्त आया फिर से पाँच हज़ार मांगने, कोई और ही दोस्त जो ले जाए वो नहीं, कोई और भी आया, तो आप क्या कीजिएगा, पैसवा न खाओ अभी बाद में दे दो, ठीक है। तो वो जो एक्सपीरियंस था वो आपकी ज़िंदगी का क्या है, पार्ट ऑफ योर लाइफ बन गया, पार्ट ऑफ योर लाइफ। आपके सामने जो एक्सपीरियंस है जो आपकी ज़िंदगी का पार्ट ऑफ लाइफ है, आपको समझ में आ गया बगल वाला पैसा नहीं देता है तो आप देंगे ही नहीं, ठीक है। तो पार्ट ऑफ योर लाइफ आपका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट सवाल। अच्छा, एक सवाल बच्चे पूछेंगे, आप पूछ भी सकते हैं कि सर इतना एग्जाम में बैठकर सोचना है, लिटरली क्या इतना एग्जाम में बैठकर सोचना होता है कि एग्जाम में दिमाग काम नहीं करता है। तो एग्जाम में जब आप बनाने बैठो तो एक मेरा मानना है, पर्सनल जो मेरा मानना है कि आपके सामने जो ग्रामेटिकल थ्योरी है वो क्लियर होना चाहिए कि ई जे एम आर कहाँ लगता है, वाज वार है, जो छोटी मोटी ग्रामेटिकल चीज़ें, ज़्यादा नहीं कि उतना वी आई पी लेवल का याद होना है, छोटी मोटी चीज़ें ग्रामेटिकल चीज़ें याद होनी चाहिए। और दूसरी मैं समझता हूँ कि कहानी याद होनी चाहिए। कहानी का कहने का मतलब है कि वो लाइन कहना क्या चाह रहा है, है ना, बस यही दोनों चीज़ चाहिए। अगर आप ये दोनों चीज़ समझ जाते हैं तो ग्रामेटिकली आपका पहला पॉइंट से और दूसरा पॉइंट से आप क्या लगाना चाहते हो, किस तरह सोचते हो, क्या सेंटेंस का पैटर्न है, वो कहानी से समझ में आ जाएगा। तो जब भी आप ग्रामेटिकली बनाओ तो दो चीज़ें, पहला आपको ग्रामर सोचना है कि आखिर ग्रामेटिकली आप उस चीज़ को कितना सुधार सकते हो। जब आपको लगे कि ग्रामेटिकली मैंने सुधार लिया या फिर और मैं सुधार नहीं कर पा रहा हूँ, तब आप उसकी कहानी बेसिस पे आओ कि वो लाइन एक्चुअली कहना क्या चाहता है, क्या कहना चाहता है, उस आधार पे उसका आंसर फिर डिसाइड करें, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है the captain feels very proudly. देखिए इसमें कुछ भी नहीं है, अगर मैं कैप्टन सब्जेक्ट मानूं, फील्स मेरा वर्ब हो जाएगा, है ना। तो कैप्टन फील कर रहा है क्या, प्राउड फील कर रहा है, समझो। अब समझिए, प्राउड आपके सामने एक वर्ड आता है जो होता है नाउन। प्राउड क्या होता है, नाउन होता है। प्राउड क्या, I proud you. Proud verb भी होता है, प्राउड नाउन भी होता है। प्राउड क्या होता है, वर्ब भी होता है, प्राउड नाउन भी होता है। I am very proud, I am very proud of you, I am very proud of you. The captain feels very proud, है ना। तो प्राउड आपका नाउन की तरह भी इस्तेमाल होता है, प्राउड आपका वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। आप जानते हैं the captain feels very proud, तो ये वर्ब हो गया। तो फील कौन कर रहा है, कैप्टन कर रहा है ना। तो यहाँ प्राउडली ना होके प्राउड ही सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। The captain feels very proud, है ना, आ, वो महसूस करता है, प्राउड आपका फिर यहाँ वर्ब हो जाएगा ना, ठीक है। आई प्राउड यू, यही बोलते हैं ना, I am very proud of you, I am very proud of you, I am very proud of you, very proud of you, proud of you. तो ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, हेल्पिंग वर्ब के बाद प्राउड क्या हो गया, मेन वर्ब हो गया, ठीक है। यहाँ जो फील्स है ना वो कनेक्टिंग वर्ड्स की तरह काम कर जाएगा, ठीक है। The captain feels very proud, सही आंसर होगा, प्राउडली गलत हो जाएगा, प्राउडली नहीं लगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल।
Feels very proud यानी आपका कौन सा हो जाएगा answer? Feels very proud, yes, fourth number सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। 143 नंबर में क्या लिखा हुआ है, the library is the right place, library अच्छा प्लेस है to write an article from या जर्नल, ठीक है। लाइब्रेरी में बैठ के हम लोग कुछ लिखते नहीं, हम लोग पढ़ते हैं, है ना। तो रीड सही होगा यहाँ पे, टू रीड एन आर्टिकल, कि लाइब्रेरी अच्छा प्लेस है जहाँ पर बैठ के हम लोग पढ़ते हैं। आर्टिकल फ्रॉम ए जर्नल, कि बहुत सारे जो जर्नल होते हैं, जर्नल होता है उसमें से कोई दिख दूसरा आर्टिकल हम लोग पढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल 144, the treaty was signed by both the parties to retain the status. Status quo मतलब क्या होता है कि जो कंडीशन है वो सेम टू सेम बरकरार रखना। स्टेटस क्यू मतलब क्या होता है, कंडीशन, है ना, या स्थिति इसको बोलते हैं, स्थिति, कि जो स्थिति है उसको बरकरार रखना, स्टेटस क्यू रहना बराबर रहना चाहिए, यानी करंट सिचुएशन आपका सही आंसर हो जाए, ठीक है। बाकी क्लास ऑफ सोसाइटी सब फालतू हो। ट्रेवल, देखिए ट्रेवल आपका वर्ब है, ठीक है, ट्रेवल क्या आपका वर्ब है, और जब वर्ब को आप सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल करते हो ना तो आपको इसको जेरंड बदलना होता है, क्योंकि जेरंड आपका क्या है, नाउन है, जेरंड आपका क्या है, नाउन है। तो जब आप वर्ब को जेरंड बदलते हो ना तो आपको आईएनजी लगाना पड़ता है, ठीक है, यानी ट्रेवलिंग हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऑन ए होस्टी ट्रेन, ट्रेन पे आप ट्रेवल करते हो तो ऑन होगा, है ना, तो ट्रेवलिंग ऑन है, ठीक है, ये आप ट्रेवल्स नहीं होगा, ट्रेवलिंग ऑन अ, ठीक है, on a train gives me no pleasure, ये एक ट्रेन पर ट्रेवल करने से हमको कोई प्लेजर नहीं मिलता। Travelling on a hot dusty train gives me no pleasure, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि walking is good for health, walking is good for health, good for health, यह वाक क्या वर्ब है, लेकिन आप इसको सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल किए, मतलब नाउन में बदले, और नाउन बदलने का जो वर्ब का फॉर्म होता है वो जेरंड होता है, और जेरंड में अक्सर वर्ब प्लस आईएनजी लगता है, ठीक है। चलिए आशा करते हैं आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया तो मैं ये लाइन मिटाता हूँ पहले। चलिए देखिए लिखा हुआ है वन मस्ट, वन का ही हमको यहाँ पे प्रोनाउन लगाना पड़ता है, one must do one's work, है ना। देखिए मैं लिखता हूँ ही लव्स हिज बुक, कि वह अपनी ही किताब को प्यार करता है, ही लव्स हिज बुक, वह अपनी किताब को प्यार करता है। तो उसी तरह one must do one's work, यानी इसी वाला प्रोनाउन आपको यहाँ लगाना है। यदि यहाँ भी वन है तो इसी का वाला यहाँ लगाना है, वंस वर्क।
चलिए ठीक, ये हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल सैंतालीस। अच्छा मेरे ख्याल से इतना में भी आंसर हम लोग बना लेंगे। सी, अच्छा गड़बड़ हो जाएगा। देखिए लिखा हुआ है she heard a loud humming noise and guess. देखिए सी हियर्ड, देखिए कभी भी आप एक ध्यान रखिएगा कि एंड के पहले जो वर्ब का फॉर्म होता है, है ना, एंड के बाद भी आप वर्ब का सेम फॉर्म ही बना कर रखें, वर्ब का भी सेम फॉर्म बना कर। एक्चुअली वर्ब में नहीं, बहुत हर केसेस में आपको सेम पैटर्न बनाना होता है। एंड के पहले जो वर्ब का फॉर्म है, एंड के बाद भी जो वर्ब का फॉर्म है वो सेम रहता है। क्यों रहता है कि जैसे I am dancing and walking, है ना, I know dancing and running, I know dancing and writing, ठीक है। तो सी हियर्ड, वो सुनी, पास्ट की बात है, पास्ट में सुनी है, है ना, एंड गेस, और पास्ट में सुनी है तो पास्ट में ही गेस की होगी ना, अगर वो पास्ट में सुन रही है तो पास्ट में ही गेस की होगा ना, एंड गेस्ट हो जाएगा, गेस्ट, ठीक है। That it is being an, that is ना के यहाँ वाज हो जाएगा, ठीक है। तो she heard a loud humming noise and guess that it was an aeroplane, ठीक है, इट वाज एन एरोप्लेन। तो सेकंड नंबर मेरे ख्याल से सही आंसर हो जाएगा क्योंकि यही फिट बैठ रहा है, इट वाज एन एरोप्लेन। देखिए नेक्स्ट सवाल, चलिए मान लीजिए आपको कोई, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि राइट एंड सुटेबल के बदले क्या वर्ड आएगा यदि यूनिफॉर्म है यहाँ पे, तो यहाँ पे कौन सा वर्ड चुनोगे? फिट, फिट मतलब होता है कि कपड़ा थोड़ा ढीला ढाला है वो फिट पहने। नाइस तो लड़का भी होता है। वर्चुअस मतलब गुनी होता है, वर्चुअस मतलब क्या होता है? गुनी। तो कपड़ा यूनिफॉर्म गुनी हो ऐसा कुछ नहीं, डिसेंट होता है। डिसेंट मतलब क्या होता है? डिसेंट मतलब होता है कि जिसमें एक स्टैंडर्ड हो, डिसेंट जैसे बोलते हैं डिसेंसी बरकरार रखना। डिसेंसी मतलब क्या होता है? कि एक खास तरह का जो स्टैंडर्ड बनाया गया है कि ऐसे काम करना है, वैसे काम करना है, इतना होना चाहिए, उतना होना चाहिए, ये सब होनी चाहिए, वो एक स्टैंडर्ड है। तो डिसेंट किसको बोलेंगे? जिसका एक अपना कुछ स्टैंडर्ड हो उसको डिसेंट बोलेंगे। जैसे you are an decent boy, तो मतलब आप एक अपना स्टैंडर्ड बना के रखे हो। एक मान लीजिए समय पर आना जाना हो, समय पर खाना पीना हो, समय पर उठना बैठना हो, तो ये क्या है, एक डिसेंसी कहलाता है, एक डिसेंट कहलाता है। तो डिसेंट मतलब क्या, स्टैंडर्ड जिसका हो। तो यूनिफॉर्म का एक अपना स्टैंडर्ड होता है कि आपके पास थ्री स्टार है, टू स्टार है, वन स्टार है, है ना, स्कूल वाला यूनिफॉर्म है कि सच में पुलिस वाला यूनिफॉर्म है, जैसे मेरे पास है, ठीक है। देखिए ही आस्क मी, पास्ट की घटना है, दूजा इनडायरेक्ट स्पीच का है, तो यहाँ कभी हैव होगा क्या? नहीं होगा, यहाँ हैड होता, तो मतलब ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, दो तो ऑप्शन हट गया। अब ये दोनों में से कोई, अब ये भी नहीं होगा क्योंकि पास्ट है, if I had anything to say, he he ask me if I had anything to say, तो पास्ट की, पास्ट में होगा। इनडायरेक्ट में क्या, क्या है कि जब इधर वाला पास्ट में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट में जाता है, तो इधर वाला भी पास्ट में चला जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, लिखा हुआ है नॉट ओनली बट आल्सो, मैं आपको कल भी बताया था और हमारी जो इससे प्रीवियस वीडियो होगी उसमें भी नॉट ओनली बट आल्सो मैंने बेहतर डिस्कस किया हुआ है, तो आप उस चीज़ को वहाँ से देख लें, ठीक है। लिखा हुआ है not only composition but also the wrong choice of Sridhar as the singer destroyed the sweetness of the song. Sweetness, अरे भाई कोई मिठाई थोड़ी ना है सॉन्ग जिस पर आप ऑन लगा रहे हैं, ऑफ होगा ना। कि जो संगीत का, जो गाने का मधुरता है, मीठापन है, उसको नष्ट कर दिया, तो sweetness of the song answer होगा। तो ये तीनों तो होगा नहीं, आपका फर्स्ट नंबर सही होगा। तो आशा करते हैं आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो ये वीडियो आज हम लोग यहीं तक रखते हैं और, आ,